नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है shivay astrologer में। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मिथुन लगन के जो जातक हैं उन लोगों के लिए गुरु का गोचर जो हो रहा है अभी 6 अप्रैल 2021 को, वो किस तरह का परिणाम देगा। मिथुन लगन वालों के लिए गुरु एक सप्तम घर का मालिक है और दसवें घर का मालिक है। दोनों ही शुभ भाव हैं, क्योंकि एक तरफ से ये पत्नी का, पार्टनरशिप का और व्यवसाय का कारक है और एक तरफ हमारे जो मान प्रतिष्ठा है, सम्मान है, हमारा कर्म है, उसका कारक है। हाँ, ये सातवें घर से थोड़ा मार्केश जरूर नजर आ रहा है, लेकिन यहाँ पे जो है अगर हम इसकी भूमिकाओं को देखें तो पत्नी है तो उसका लाभ है, अच्छी पत्नी मिले, पत्नी के साथ वैवाहिक जीवन जो है बहुत आरामदायक निकले, तो उन सबका कारक गुरु है। और गुरु जो है वो मिथुन लगन के जातकों के लिए नवे घर में गोचर कर रहा है। तो नवा घर जो है वो विशेष रूप से अलग अलग चीजों में अलग अलग महत्वपूर्ण परिणाम देता है। जैसे कि कर्म की अगर हम बात करते हैं, दसवें घर की अगर कर्म की बात करते हैं, तो कर्म के लिए यहाँ पे प्रमोशन, ट्रांसफर, यात्राओं में आना, यानी कि जातक का स्थान परिवर्तन होना। अगर जातक अपनी नौकरी में, अपने काम में स्थान परिवर्तन कराना चाहता है तो नवे घर में आया हुआ गुरु उसको बहुत अधिक लाभ देगा। साथ में अगर जातक जो है अपनी नौकरी को या अपने काम धंधे को विदेश में या अपने स्टेट से बाहर कुछ करना चाहता है तो वहां पे नवे घर में आया हुआ गुरु उसको बहुत अधिक लाभ देगा, यानी कि वहां पे सपोर्ट पूरा हर तरह से करता है। जातक को धर्म में, जातक को धार्मिक कार्यों में रुचि दिखाता है। घर में मांगलिक और धार्मिक कार्य होते हैं जातक के। साथ में जातक धार्मिक यात्राएं करता है और अपने माता पिता को धार्मिक यात्राएं कराता है, जो इस जीवन का सबसे महत्वपूर्ण समय है। और अभी जो है वो गुरु एक विशेष राजयोग बनाता है, क्योंकि जब गुरु कुंभ राशि में आता है तो हमारी हिंदू संस्कृति का सबसे पवित्र स्नान, यानी कि जो कुंभ है जो 12 साल से आता है, तो ये इस गुरु के कारण ही आता है। गुरु जब भी कुंभ राशि में आएगा, यानी कि हर 12 साल के बाद, तो महाकुंभ होता है। तो जातक अपने माता पिता को कुंभ का दर्शन कराता है, वो यहाँ पे इस गुरु के कारण ही होता है। तो ये एक बहुत ही अच्छा लाभ है। यहाँ पे मिथुन लगन वालों के लिए एक अच्छे परिणाम बनेंगे, यानी कि जातक को यात्राओं का और धार्मिक कार्यों का बहुत अच्छा लाभ है। घर में मांगलिक कार्य होंगे, ये इसको लाभ मिल रहा है। अगर जातक एजुकेशन से जुड़ा हुआ है, यानी शिक्षा के क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, तो उसकी मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी, क्योंकि नवा अगर हायर एजुकेशन का है, विदेश में जाके पढ़ाई कर सकता है, साथ में अपनी एजुकेशन में और ज्यादा निखार ला सकता है, क्योंकि गुरु यहाँ पे आया हुआ है तो गुरु की दृष्टियां भी बहुत अच्छा परिणाम देगी। क्योंकि यहाँ पे गुरु जो है वो क्या करेगा, mithun rashi को देखेगा अपनी पांचवी दृष्टि से, तो लगन को तो लगन को देखता है तो जातक की पढ़ाई की तरफ रुचि ज्यादा बढ़ाता है, क्योंकि लग्न क्या है, हमारी मान प्रतिष्ठा और हमारी सोच है। तो जैसे ही गुरु की दृष्टि आएगी तो आपको लाभ मिलेगा। साथ में एक दृष्टि जो गुरु के तीसरे घर पे आएगी तो आपको यात्राएं होगी, छोटी छोटी यात्राओं से धन लाभ मिलेगा, ट्रांसफर होने का योग बनेगा, आपके पराक्रम निखार आएगा, आपका कम्युनिकेशन बढ़ेगा और आपके छोटे भाई बहन उसका आपको सहयोग मिलेगा, आपके पड़ोसियों के द्वारा सहयोग मिलेगा, तो आपको हर तरह से लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। एक दृष्टि जो आपके पांचवें घर पे आती है तो पांचवा घर क्या गुणवत्ता है, यानी कि आपकी जो स्मार्टनेस है उसको दिखाता है। आपकी शिक्षा का भाव है, इंजीनियरिंग का भाव है, तो गुरु की यहाँ पे दृष्टि आई हुई आपको विदेश में शिक्षा, विदेश में जो है इंजीनियरिंग की शिक्षा, इन सब चीज़ों को दिखाता है। साथ में आपके प्रेम प्रसंगों को भी दिखाता है। और अब अगर हम इस गुरु को सप्तम भाव के अनुकूल देखते हैं तो देखिए, अगर सप्तम भाव के अनुकूल देखें तो शिक्षा के व्यापार के क्षेत्र में तो बहुत अधिक लाभ है, क्योंकि यहाँ पे हर तरह से हमारी इच्छाएं पूर्ण होती है, हमारी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती है, क्योंकि भाग्य भाव में आया हुआ गुरु है। लेकिन अगर हम वैवाहिक जीवन की बात करते हैं तो हमारे को यहाँ पे थोड़े से इसके अशुभ परिणाम मिलेंगे, क्योंकि सातवें का तीसरा है, तो यानी कि यहाँ पे इसकी सौतन बन गया, तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की तरफ जाने के भी योग बनाता है। साथ में आपकी जो है वो सेकंड मैरिज के भी योग बनाता है। तो इसको हम धीरे धीरे समझते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो अगर आपका कोई प्रेम प्रसंग चल रहा है तो उसको शादी में तब्दील करने की भूमिका निभा सकता है गुरु। दूसरा, अगर आपकी शादी हुई है और आपका यहाँ पे गुरु नवे घर में गोचर कर रहा है तो आपको यहाँ पे कहीं और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर होने के योग बन सकते हैं। यहाँ पे सावधानी रखें, इस तरह का अशुभ कार्य न करें, क्योंकि गुरु एक नैसर्गिक शुभ ग्रह है। इस गुरु को इस तरह की चीजें अच्छी नहीं लगती है, तो आपका कहीं ना कहीं भांडा फोड़ हो जाएगा और आपकी बेइज्जती पूर्ण रूप से होगी, क्योंकि अशुभ होगा तो ऐसे अशुभ परिणाम मिलेगा। क्योंकि हमें जो परिणाम मिल रहे हैं वो हमें अपनी जन्म कुंडली से मिलते हैं, साथ में गुरु के गोचर से मिलते हैं। ये इसके बारे में मैं पूरा विश्लेषण जो है वो बताऊंगा इसी वीडियो में, थोड़ा सा अंत में। तो यहाँ पे क्या करेगा कि गुरु जो है वो नवे घर में आ रहा है, तो आपका यहाँ पे सप्तम घर से एक और प्लस पॉइंट बना रहा है, तो यानी कि हम कोई एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आ सकते हैं, या फिर हमसे जुड़ा हुआ कोई भी व्यक्ति है वो भी इस तरह की चीजों में आ सकता है। तो आपको सावधानी यहाँ पे रखनी है। साथ में आपका जो अगर पत्नी से संबंधित व्यवहार खराब है तो यहाँ पे आया हुआ गुरु आपकी पत्नी से संबंधित व्यवहार को जोड़ देगा, यानी कि आपको एक बार और ऑप्शन देता है, यानी कि रीयूनियन की चीजें देता है। तो आप अपनी पत्नी से फिर से जुड़ सकते हो और आपको धन लाभ हो सकता है। यानी कि धन लाभ की जगह हम ये कह सकते हैं कि आपको आपका पारिवारिक वृद्धि वापस हो सकती है। तो यहाँ पे लाभ भी है और नुकसान भी है। नुकसान ये है कि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की तरफ जा सकते हैं तो वहां से आपको नुकसान हो सकता है। और एक लाभ यह है कि आपकी पत्नी अगर आपसे नाराज है, आपका बोलचाल बंद है, तो रीयूनियन के योग बनते हैं। या फिर आपका पहले तलाक हो चुका है तो आपको यहाँ पे जो है आया हुआ गुरु जो है वो कहीं ना कहीं दूसरी मैरिज के यानी सेकंड मैरिज के योग बनाता है, तो लाभ के योग बन रहे हैं। दूसरा, यहाँ पे आया हुआ गुरु आपके परिवार वृद्धि को बढ़ा रहा है, क्योंकि इसकी एक दृष्टि जो है वो पांचवें घर पे आ रही है, संतान की भूमिका दिखा रहा है, यानी कि संतान वृद्धि को दिखा रहा है, संतान को दिखा रहा है, तो संतान होने के योग बन सकते हैं। साथ में नवे घर में गोचर कर रहा है, तो अगर आपके दो संतानें हैं तो तीसरी संतान का भी योग यहाँ पे बना रहा है। तो आपके लिए हर तरह से लाभ होगा मिथुन लगन वालों के लिए, क्योंकि भाग्य भाव में आया है। अगर यहाँ पे मान लीजिए कि आपकी नेगेटिव रिजल्ट देगा, तो नेगेटिव रिजल्ट कैसे देगा? देखिए, इसको समझना बहुत जरूरी है, इसका फलादेश करना बहुत जरूरी है, क्योंकि क्योंकि हम अकेले नहीं है इस धरती के ऊपर जिनका मिथुन लग्न है, और हमारे जैसे हजारों करोड़ों लाखों लोग हैं। तो सभी लोगों के लिए अच्छे परिणाम हो ये जरूरी नहीं है, सभी लोगों के लिए बुरे परिणाम हो ये भी जरूरी नहीं है, क्योंकि हर तरह के जातक हैं, कुछ बच्चे हैं, कुछ बूढ़े हैं, कुछ जवान हैं। तो इस तरह के लोगों को अलग अलग समय पे अलग अलग चीजें चाहिए होती है। तो उसी प्रकार गुरु उनको इस तरह से चीजें देता है। अब यहाँ पे जो गुरु गोचर कर रहा है वो डिग्रियों से कर रहा है, गुरु अपनी मर्जी से नहीं कर रहा है कि भाई मैं आज कुंभ में आया हूँ, कल मैं मीन में जाऊंगा, वापिस मैं मीन से मकर में आऊंगा। ये सब चीजें गुरु जो है वो अपनी मर्जी से नहीं करता, ये डिग्रियों से चल रही है। गुरु यहाँ पे दो नक्षत्रों में चलेगा, यानी सात डिग्री तक चलेगा। पहले धनिष्ठा मंगल के नक्षत्र में चलेगा और फिर चलेगा आपके राहु के नक्षत्र में। तो गुरु यहाँ पे नौवें घर में आया हुआ है और मंगल के धनिष्ठा नक्षत्र में है। मंगल जो गोचर कर रहा है वो बारहवें घर में कर रहा है। तो अभी जो गुरु के परिणाम होंगे ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट के होंगे, विदेश यात्राओं से संबंधित होंगे, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के होंगे, यात्रा परिवर्तन का, या फिर जगह को चेंज करने में, या फिर धार्मिक यात्राओं में घूमने फिरने में, या फिर खर्चे करने में ज्यादा रहेगा। जैसे ही मंगल जो है वो गोचर करके आपका लगन में आ जाएगा, यानी mithun rashi में आएगा, तो गुरु के परिणाम क्या होंगे, फिर आपके खुद के शरीर को निखारना, शरीर से संबंधित बातें करना, अपने आप को सोचना समझना, अपनी प्रतिष्ठा को बढ़ाना, तो वो सब चीजें यहाँ पे दिखाना शुरू कर देगा। तो यही गुरु अलग अलग परिणाम देगा अपने नक्षत्रों के अनुकूल। जब गुरु राहु के शतभिषा नक्षत्र में जाएगा तो फिर से बारहवें घर के परिणाम देगा। तो इस तरह से आपके परिणाम इस तरह से होंगे। साथ में सबसे महत्वपूर्ण है कि आपकी जन्म कुंडली, क्योंकि आपका जो प्रारब्ध है वो यही है कि आपके जो परिणाम मिल रहे हैं वो आपकी जन्म कुंडली से मिल रहे हैं। अगर आपकी जन्म कुंडली के अंदर दशा, अंतर्दशा और प्रत्यंतरदशा जो है जिस तरह की चल रही है उसी तरह के आपको परिणाम मिलेंगे। यानी कि आपकी जो अंतर्दशा है या प्रत्यंतरदशा है, हम अंतर्दशा को इसलिए टारगेट में लेंगे क्योंकि गुरु का जो गोचर है ये कोई ज़्यादा बड़ा नहीं है, ये पाँच महीने सवा पाँच महीने का होगा। तो इसमें क्या होगा कि आप अंतर्दशा को टारगेट में ले या फिर प्रत्यंतरदशा को ही टारगेट में ले लीजिए। तो आप जब इस अंतर्दशा प्रत्यंतरदशा को टारगेट में लोगे तो आपको ये पता चलेगा यहाँ पे कि जो हमारी प्रत्यंतरदशा या अंतर्दशा अगर हमारी जन्म कुंडली में अशुभ जगहों पे बैठी है या अशुभ ग्रहों से जुड़ी हुई है या अशुभ यानी कि नीच की है या इस तरह की है। जैसे मान लीजिए कि गुरु जो है वो यहाँ पे जो दृष्टि डाल रहा है, मान लीजिए कि गुरु जो है वो डाल रहा है तुला राशि पे दृष्टि डाल रहा है और तुला राशि में शनि बैठा है, तो शनि उच्च का हो गया तो अच्छे परिणाम दे रहा है। मान लीजिए यहाँ पे सूर्य बैठा हो और सूर्य की अंतर्दशा चल रही हो तो जातक को क्या होगा कि अशुभ अंतर्दशा, इसका मतलब हानि होगी। तो जातक अगर संतान की कोशिश कर रहा है तो संतान उसकी उस समय होगी नहीं, उसका प्लान फेल हो जाएगा अगर कोई इस तरह की प्लानिंग कर रहा है। या संतान से संबंधित पीड़ा आएगी, जैसे संतान जो है वो कोई परीक्षा दे रहा है तो वहां पे फेल हो जाए, संतान का कोई हेल्थ इशू आ जाए, तो इस तरह की बीमारियां, इस तरह की तकलीफें आ सकती है। वो डिपेंड करेगा आपकी जन्म कुंडली में दशा अंतर्दशा को देख के, क्योंकि इसी से पता चलता है कि हम सब लोग भिन्न हैं।
मान लीजिए आपका भाई है, वो भी मिथुन लगन का है, उसके भी नवे घर में गोचर कर रहा है, लेकिन उसके जो है जो अंतर्दशा चल रही है वो शनि की चल रही होगी, उसके तुला राशि में शनि बैठा है तो उच्च का है, उसके ऊपर गुरु की दृष्टि आई, उसका तो संतान का मकान बन गया है, ये संतान जो है वो पढ़ने के लिए विदेश चला गया। और एक बात आपके संतान के ऊपर आएगी तो आपका भी गुरु जो है वो यहीं पे गोचर कर रहा है, यहाँ पे आपके लिए जो है वो सूर्य बैठा है तो आपकी संतान को हेल्थ इश्यूज आ जाएंगे, आपकी संतान परीक्षा उत्तीर्ण नहीं कर पाएगी। तो दोनों ही भाइयों का एक ही लगन है, एक ही जगह गोचर कर रहा है, लेकिन दोनों के संतानों के परिणाम अलग अलग आ गए। क्यों आ गए? वो अपनी दशा अंतर्दशा से आए हैं। तो इस तरह से आप भी इस चीज को समझें, ऐसे ही नहीं है तुक्के मारिए कि भाई गुरु गोचर कर गया अब तो मेरा ट्रांसफर हो जाएगा, डरने की जरूरत नहीं है, अब तो मैं विदेश चला जाऊंगा, मेरा वीजा लग गया है, अब डरने की जरूरत नहीं है। तो ये सब चीजों में न फंसे, यहाँ पे समझना बहुत महत्वपूर्ण है। तो इसके लिए आप क्या करें कि गुरु को गोचर को अपनी जन्म कुंडली के ऊपर समझें, अप्लाई करें, उसके बाद आपको परिणाम मिलेंगे। तो इस तरह से अच्छे और बुरे परिणामों को समझे। तो आज का ये जो वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताएं, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।